नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करेंगे। वर्तमान उम्र इनकी 26 साल है। अब देखते इस पाम में क्या क्या खासियत है। सबसे पहले नज़र जाती है इस अंगूठे पर। अंगूठा सशक्त है, स्ट्रांग व्यक्तित्व होता है, पर फर्स्ट फैलेंज नुकीला नहीं है, तो अपने ध्येय के पीछे ये उतनी एनर्जी के साथ नहीं लगते। ये थोड़े से केयरलेस होते अपने ध्येय के पीछे, वो एफर्ट नहीं लगाते जीवन में जो इनको लगानी चाहिए। इस तरह का स्वभाव इनका होता है। पर अंगूठा काफ़ी स्ट्रांग है तो व्यक्तित्व व्यक्तित्व स्ट्रांग होगा। पाम की साइज देखें तो कंप्लीट स्क्वायरिश है, यानी चौड़ा पाम है। व्यक्ति काफ़ी मेहनती होता है, हर कार्य मेहनत से कंप्लीट करने की कोशिश करता है और मेहनत के द्वारा सफल भी होता है। अब फर्स्ट उंगली अच्छी खासी बैंड हो रही है शनि की उंगली की ओर, तो व्यक्ति धार्मिक भावना अच्छी खासी रखता है अपने जीवन में। एक माइनस पॉइंट है इनकी, ये जो उंगली है ये फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंचती, तो ये सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है। ऐसे लोग केयरलेस होते हैं, डॉक्यूमेंटेशन, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति में भी प्रॉब्लम आता है इनको, समय पर याद नहीं आएगा। फिर फाइलिंग सही ढंग से नहीं कर पाते। ये सारे अवगुण होते हैं इनमें टोटल, यानी अभी जो काम करना है वो बाद में करते, बाद में करते, और वो बाद में कभी होता नहीं। इस तरह की मानसिकता होती है। और ऐसे लोग कभी किसी के साथ पार्टनरशिप करें तो कभी उस पार्टनरशिप से ज़्यादा अर्न नहीं कर पाते। उसका कारण है ये लोग अकाउंट के प्रति काफ़ी केयरलेस होते हैं, उतनी एफर्ट ही नहीं लगाते, एक जगह पर बैठेंगे नहीं अकाउंट देखने के लिए, और वो एक्यूरेसी भी नहीं रहती इनमें। ये सबसे बड़ा माइनस पॉइंट ऐसे लोगों में होता है। पर इनके फैलेंज थोड़े से मध्यम से थोड़े से ज़्यादा है, तो एनालिटिक पर्सनालिटी थोड़ी सी होगी इनमें। अब चलते और इनके जो उंगलियों के पोर है वो थोड़ी सी राजनीतिक रुझान की तरह ज़्यादा दिख रहे, यानी इनकी राजनीतिक रुझान इनके जीवन में हो सकता है, उस तरफ इनका ध्यान बढ़ता हुआ लगता है। अब इनके बुध पर्वत, इनके पर्वत सभी एकदम योग्य है, शनि पर्वत जैसा चाहिए वैसा ही है, और लगभग सभी पर्वत उभरे हुए, तो ऐसे लोग सुखी होते, इन पे कभी डेब्ट नहीं होता, यानी कर्ज नहीं चढ़ता। ये कर्ज गवर्नमेंट पॉलिसी के लिए ले भी ले तो इनके पास उतने धन होता है तो ही ये कर्ज भी लेते, इस तरह का होता है इनके जीवन में। अब चलते इनके बुध पर्वत की ओर। बुध पर्वत अच्छा खासा अपनी जगह पर ही उभरा हुआ है, बहुत ज़्यादा पेडिंग तो नहीं है पर फिर भी अच्छी खासी है, तो ये प्लस पॉइंट है। और उस पर खड़ी रेखा भी हल्की हल्की है। अब चलते इनके सूर्य पर्वत पर। इनके रेखा बहुत कम है, फिर भी रेखा कम होती है तो व्यक्ति को एनर्जी कम लगानी पड़ती है जीवन में। यहाँ पर भी रेखाएं नहीं है सूर्य पर्वत पर, पर पर्वत अच्छा खासा व्यवस्थित है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ऐसे लोगों को जीवन में संघर्ष कम करना पड़ता है, आसानी से इजीली सफलता मिल जाती है। और जरूरी नहीं कि सूर्य रेखा नहीं है तो यश नहीं मिलेगा, ऐसे लोगों को यश भी मिल सकता है। अब चलते हैं इनके शनि पर्वत पर। शनि पर्वत कंप्लीट एक रोड की तरह फ्लैट है और उस पर एक यहाँ पर विदेश से धन प्राप्ति की रेखा भी है। कभी ना कभी इनका इस तरह का अवसर इनके जीवन में आएगा कि विदेश से भी धन अन्न हो पाएगा। और शनि पर्वत पर कंप्लीट रेखाएं है तो बुढ़ापे तक इनको धन की तो कोई कभी कमी रहने वाली नहीं है। और एक रेखा ऐसी जा रही है जो हो ना हो इनके राजनीतिक दोस्त हो सकते हैं जीवन में, या ससुराल पैसे वाला मिल सकता है। ये दो में से कोई ना कोई इनके जीवन में इस तरह का रोल आएगा। और ज़्यादातर तो व्यक्ति को राजनीतिक रुझान, राजनीतिक लोग उठ बैठ उनके साथ ज़्यादा होती है। अब इनके गुरु पर्वत को देखें तो गुरु पर्वत उतना जैसा शुक्र पर्वत है उतना उभरा हुआ नहीं है, थोड़ा सा कम है, बहुत ज़्यादा कम नहीं है, फिर भी अच्छा खासा है उभरा हुआ गुरु पर्वत और अपनी जगह पर उभरा हुआ है। तो ऐसे लोगों को पारिवारिक सुख तो परिवार के नाम पे दुख नाम की कोई चीज नहीं आती, क्योंकि ये अपनी ही जगह पर उठा हुआ है। पारिवारिक सुख इनको अच्छा मिलता है और अपने व्यापार का ये अच्छा खासा विस्तार भी कर पाएंगे। जब इनको फेट लाइन का साथ मिलेगा तब अच्छा खासा व्यापार का इनका विस्तार होगा, क्योंकि गुरु जिसका भी अच्छा उसको जीवन में परिवार से सुख शांति मिलती है, अपने आ, परिवार की ओर से सुख सुख शांति होने के कारण व्यापार में भी ये लोग अच्छा खासा ध्यान लगा पाते और व्यापार का भी अच्छा खासा विस्तार कर पाते। तो ये सारे लाभ इनको जीवन में मिलने वाले।
हाँ, खाने के भी शौकीन होते ये लोग, अच्छा अच्छा इनको खाने को चाहिए। खराब खाना इनको अगर मिल गया तो इनका मूड ऑफ हो जाता है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल। अंदरूनी मंगल काफ़ी साफ सुथरा और क्लीन एंड नीट है, तो इनको भय नाम की कोई चीज़ नहीं रहेगी जीवन में, कभी डर नहीं लगता, चिंता का माहौल नहीं रहता इनके जहन में। ये सारे गुण इनमें रहते हैं। और शरीर के अंदर एनर्जी भी अच्छी खासी होती है, एक स्पोर्ट्समैन की तरह एनर्जी होती है इनके शरीर में। बाहरी मंगल भी अच्छा है, किसी से मिलते होंगे तो एनर्जेटिक रूप से मिलते होंगे, अच्छा खासा सामने वाला कंफर्टेबल फील करता होगा, उनको लगता होगा ये एकदम सालों से मैं इनको जानता हूँ। अब चलते हैं इनके चंद्र पर्वत पर। चंद्र पर्वत पर भी काफ़ी साफ सुथरा, क्लीन एंड नीट, कलर भी अच्छा है पाम का। और चंद्र पर्वत जब इस तरह का बड़ा होता है तो व्यक्ति को अच्छा ज्ञान मिलता है, अच्छी इमेजिनेशन पावर मिलता है व्यक्ति को। और कोई व्यक्ति इनके साथ ज्ञान लेने की कोशिश करे तो वो अच्छा खासा ज्ञान इनके पास से प्राप्त भी कर सकता है। और चंद्र अच्छा होने से इनको पानी भी अच्छा लगता है। अगर इनको स्विमिंग पूल में रख दिया जाए या नहाने के लिए भेजो तो ये जल्दी बाहर नहीं निकलते होंगे। जिसका भी चंद्र अच्छा होता है उसको पानी बहुत प्यारा लगता है। अब चलते इनके मनी ट्रायंगल की ओर। मनी ट्रायंगल कंप्लीट सुंदर बना हुआ है। ये सबसे बड़ी हाईलाइट इनके पाम पर। जब इस तरह का मनी ट्रायंगल बनता है, थोड़े दिन पहले मैंने इनके डैडी का भी पाम देखा था, उनके पाम पर ये चीज़ अवेलेबल नहीं थी और इनके पाम पर ये चीज़ अवेलेबल है। तो ये जो कमाएंगे ये अच्छा खासा संग्रह भी कर पाएंगे, अच्छी इनकम तो होगी, साथ साथ में पैसा जमा भी होगा इनके पास। अब चलते और इनके पास प्रॉपर्टी का स्क्वायर भी बना हुआ है, ये देखिए, यानी ये जमीन जायदाद भी अच्छी जीवन में खरीदेंगे। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर एक ही कमी है, शुक्र रेखा तो है, यानी लग्जरी तो जीवन में मिलने वाली इनको, पर ये जो आड़ी रेखाएं चलती है ये इनको आगे बढ़ने में ऐसा लगता होगा जैसे कोई पैर खींच रहा है इनका, इनको आगे बढ़ने नहीं मिल रहा। इस तरह की भावना इनके जीवन में आती होगी, इस तरह की फीलिंग आती होगी। और ये जब रेखाएं होती है तो हकीकत में व्यक्ति को ऐसा फील होता है कि मुझे आगे बढ़ना और मुझे बढ़ने नहीं मिल रहा। मैं इसका उपचार इनको दूंगा व्हाट्सअप पर, बहुत आसान है, पूजा पाठ करा के ये सॉल्व होता है। बहुत ज़्यादा रेखाएं नहीं है, पर इतनी रेखाएं भी दो तीन बार इनको पूजा करानी पड़ेगी तो ये रेखाएं निकल जाएगी। अब चलते हैं इनके माइंड लाइन पर, हार्ट लाइन पर। हार्ट लाइन को अगर देखें तो एक्चुअल शुरुआत हो रही है गुरु पर्वत से। गुरु पर्वत से शुरू होकर इस तरह से इनकी हार्ट लाइन आगे बढ़ रही है। और हार्ट लाइन पे कोई ऐसा कमी नहीं है कि जिसके बारे में जिक्र किया जाए। अच्छी खासी हार्ट लाइन है, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। और गुरु से शुरू हो रही है तो विश्वासु किस्म के इंसान रहते, तो ये प्लस पॉइंट होता है। हाँ, इनका एक माइंड चेंज होगा उम्र बत्तीस के आसपास, इनके बत्तीस या तैंतीस के आसपास इनका माइंड चेंज होगा और पैसे की तरफ ज़्यादा जाएगा, क्योंकि इनकी माइंड लाइन को अगर देखें तो तीन पार्ट में डिवाइड हो रही है। एक लाइन इस तरह से जा रही है जो राजनीतिक रुझान या ससुराल का लाभ दिखा रही है, एक गुरु की तरफ जा रही है, पर उम्र बत्तीस तैंतीस के बाद ये लाइन यहाँ से एक अलग से शुरू हो रही है। यानी बत्तीस तैंतीस के बाद इनके जीवन में पैसे का महत्व इनको पता चलेगा और वहाँ से इनका माइंड चेंज होगा और ये पैसा कमाने की ओर अग्रसर होंगे, यानी एनर्जी लगाना शुरू करेंगे। उसके पहले आदर्शवाद में जिएंगे, मुझे इसी तरह जीना है, मेरी ऐसी जिंदगी <coughs> मुझे चाहिए, बहुत सारे आदर्शवाद इनके जीवन में होंगे। पर जैसे ही बत्तीस तैंतीसवां साल आएगा इनका माइंड कन्वर्ट होगा और पैसा ही सर्व कुछ है जीवन में, उस तरफ इनका प्रयाण होगा। अब चलते हैं इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन पर देखें, यहाँ पर एक ब्रेक आ रहा है और ब्रेक भी कितना सुंदर है। जीवन रेखा से शुरू हुई और ये ऐसे बुध तरफ जा रही है और इसी जगह पर ये रेखा बुध तरफ गई और यहां से एक और रेखा निकली। तो इसका क्या मतलब, यानी उम्र लगभग वही पीरियड आ रहा है इनका माइंड चेंज, चेंज होने का, लगभग बत्तीस तैंतीस के बदले ये लगभग अंदाजी चौंतीस के आसपास इनका माइंड चेंज होते ही यहां पर भी दिख रहा है। तैंतीस चौंतीस का पीरियड इनके जीवन में एक टर्निंग पॉइंट होगा कंप्लीट। वो हार्ट लाइन पर भी दिख रहा है और माइंड लाइन पर भी दिख रहा है। और इसी पीरियड के बाद इनकी माइंड लाइन कंप्लीट बुध तरफ जा रही है, तो ऐसे लोग व्यापार करने में काफी एक्सपर्ट होते। पर जब टूटती है, टूटने के पहले ये जीवन को सीरियसली नहीं लेते, बहुत लाइटली लेते जीवन को, हद से ज्यादा लाइटली लेते। पर ऐसी कोई घटना घटती है जीवन में कि व्यक्ति का माइंड चेंज होगा और अचानक ये पैसा कमाने की ओर अग्रसर होंगे, और वो सेम चीज इनके फेट लाइन पर भी दिखती है।
तीनों जगह जब कोई भी माइनस पॉइंट होता है जीवन में तो एक जगह उसकी इफेक्ट नहीं होती, दो तीन जगह पर इफेक्ट होती है। सेम चीज इनके जीवन रेखा पर भी दिख रही है, इनके माइंड लाइन पर भी दिख रही है और इनके हार्ट लाइन पर भी दिख रही है और इनके फेट लाइन पर भी दिख रही है। इस पीरियड को आप ध्यान में रखो। palmistry है, एक आध दो साल इधर उधर चलता है, क्योंकि एक्यूरेसी फोटोग्राफ्स के अंदर अगर सामने कोई ऑफिस में बैठा हो तो फुटपट्टी लेकर हम उसका काउंटिंग कर सकते हैं, पर यहाँ पर फुटपट्टी नहीं होती, थोड़ा सा एक दो साल का आगे पीछे पीरियड गिन कर चलिए। और उसके बाद इनकी जीवन माइंड लाइन स्मूथ आगे चल रही है, यानी कोई ना कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी इनके जीवन में आएगी उस पीरियड में चौंतीस के आसपास, और इनकी जीवन की रफ्तार आगे दौड़नी शुरू हो जाएगी और ये सीरियस बनेंगे जीवन में। अब चलते हैं इनकी जीवन रेखा पर। जीवन रेखा को देखें तो ये पीरियड बहुत झिकझाक भरा तो नहीं है, पर फिर भी है, तो ये थोड़ा सा संघर्ष वाला जीवन रहता है। बहुत ज़्यादा संघर्ष तो नहीं, पर फिर भी संघर्ष रहा होगा इनके जीवन में। और उसके बाद देखो एक हल्की सी रेखा निकल रही है, ये भी एक संघर्ष दिखा रही है जीवन में। पर जैसे ही ये पीरियड आया, ये लगभग चौंतीस के आसपास का, और ये पूरी एक लाइन अलग से जीवन रेखा निकल रही है और ये कंप्लीट कर्व लेकर इनके शुक्र पर्वत को पूरा घेरा लगा रही है। तो इसका मतलब ये उसके बाद एक नई अपॉर्चुनिटी इनके जीवन में आएगी और इनके जीवन की गाड़ी अच्छी खासी दौड़ने लगेगी, स्मूथ फास्ट दौड़ने लगेगी, पैसे के रूप में भी, स्वास्थ्य के रूप में भी, हर तरह से। संघर्ष भी कम हो जाएगा, जीवन की लड़ाई भी कम हो जाएगी और स्मूथली इनकम की ओर इनकी गाड़ी दौड़ेगी। और इनकी जीवन रेखा एकदम स्मूथ है, कोई राहु रेखा का वार नहीं है, तो इनका जीवन काफ़ी स्मूथ चलेगा और कंप्लीट पारिवारिक भावनाओं वाला जीवन रहेगा, क्योंकि ये लाइन कवर ले रही है। तो ऐसे लोग परिवार के प्रति काफ़ी निष्ठावान होते हैं, परिवार की सोच वाले होते हैं और परिवार के हर व्यक्ति के साथ ये टच में रहने वाली मानसिकता इनकी रहती है। तो इस तरह का नेचर इनका बनेगा। अब चलते इनकी फेट लाइन को। फेट लाइन देखिए तो यहाँ से शुरू हो गई, तो ये खाते पीते घर में इनका जन्म होता है, यानी पूर्व कर्म इनके अच्छे रहते कि इनको बेसिक नीडों के लिए कभी परेशानी नहीं उठानी पड़ती, इजीली मिलती है। पर ये जैसे ही अभी वर्तमान उम्र इनकी 26 है, ये जैसे ही उम्र 27-28 के आसपास आएंगे, इनका संघर्ष बढ़ जाएगा जीवन के प्रति। यहाँ पर ये फेट लाइन एकदम हल्की है, है नॉन स्टॉप चल रही है, मैंने इनका क्लोजअप भी लिया है, नॉन स्टॉप चल रही है, यानी इस पीरियड में इनको काफ़ी एनर्जी लगानी पड़ेगी और अर्निंग कम होगी इनको।
काफ़ी एनर्जी लगानी पड़ेगी, पसीना निकालना पड़ेगा। पर जैसे ही चौंतीस का पीरियड आएगा, ये इनकी लाइन चली एकदम स्ट्रांग और ये आगे बढ़ी। ये इस तरह का इनका जीवन रहेगा। और एक यहाँ पर उम्र सैंतीस के आसपास थोड़ा सा आर्थिक नुकसान होगा इनको, क्योंकि ये जो लाइन ऊपर जा रही है ये यहाँ पर कट लगा रही है, तो हो ना हो थोड़ा सा इनको आर्थिक कष्ट थर्टी सेवन के आसपास उठाना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कष्ट होगा। पर उसके बाद चौंतीस से इनकी दुनिया बननी चालू होगी और थर्टी सेवन के आसपास थोड़ा सा आर्थिक कष्ट आएगा और ये रेखा छप्पन तक आगे बढ़ रही है, छप्पन भी नहीं, इसके आगे तक पूरी जा रही है। इस तरह से थोड़ा सा बदलाव आएगा और ये पूरी लगभग पैंसठ साल तक जा रही है और उसके पहले और एक अर्निंग का सोर्स इनके जीवन में तैयार होगा और ये लाइन कभी ना कभी इनको विदेश से धन प्राप्ति के योग दिखा रही है। पूरे के अंदर अगर देखे, इनकी फेट लाइन को समझे तो केवल एक थर्टी सेवन में थोड़ा सा आर्थिक नुकसान दिख रहा है और ये पीरियड थोड़ा सा संघर्ष वाला दिख रहा है, सत्ताईस से लेके या अट्ठाईस से लेके चौंतीस तक का। और चौंतीस के बाद भी थोड़ा सा संघर्ष तो रहेगा, पर अपॉर्चुनिटी इनके जीवन में आई रहेगी और ये एनकैश कर पाएंगे थर्टी सेवन के बाद ह्यूज लेवल में, ह्यूज लेवल में उस अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी को यूज कर पाएंगे और अच्छा खासा धन जीवन में कमा पाएंगे, क्योंकि ग्रह अच्छे है, मनी ट्रायंगल है, सब कुछ है, पाम का कलर भी अच्छा है, तो अर्निंग जब होगी तो अच्छी खासे पैमाने पे होने वाली है और स्मूथ अर्निंग होगी, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। इनके फादर का जब हाथ देखा था तो उनके बहुत कष्ट है, यानी कमाने के लिए कमाई हो रही है पर बहुत एनर्जी लगानी पड़ती है। इतनी एनर्जी इनको उस थर्टी सेवन के पीरियड के बाद लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत इजीली अर्निंग इनके जीवन में आएगी। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से देखा जाए तो बहुत स्मूथ हाथ है, थोड़ी कुछ संघर्ष तो हर एक के जीवन में रहता है, तो इनको भी उस संघर्ष का सामना करना ही है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों का जवाब इनको मिल गया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।